नमस्कार, ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारी प्लेलिस्ट energy management में आज समझते हैं Energy Conservation Act 2001 और working of Bureau of Energy Efficiency BEE के फंक्शंस को जानते हैं। तो शुरू करते हैं आज की video. Energy management के demand side management programmes में हम ऐसे energy efficiency measures को इस्तेमाल करते हैं कि हम उपलब्ध ऊर्जा को ज्यादा दक्षता से इस्तेमाल करते हैं और उससे हमारा ये जो पीले और नीले रंग के मिक्स से जो एनर्जी कंजम्पशन है वो लाल रंग की हो जाती है और हमें एनर्जी की नीड को पूरा करने के लिए नए जनरेटिंग स्टेशंस या ट्रांसमिशन लाइन के इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत नहीं पड़ती। इस तरह से इलेक्ट्रिकल एनर्जी के यूज में एफिशिएंसी को बढ़ाने से जो पावर कैपेसिटी एक्सपेंशन की डिमांड है उसे डेफर किया जा सकता है और जो कैपिटल नीड्स हैं उस-, उसे रोका जा सकता है। Demand side management के डिमांड रेस्पॉन्स प्रोग्राम के तहत हम पीक लोड के समय कुछ ऐसे डायरेक्ट लोड कंट्रोल या लोड को इंटरप्ट करने के इस तरह के measures करते हैं, या फिर पीक टाइम में एनर्जी की जो टैरिफ है उसे इंक्रीज करके कंज्यूमर को मोटिवेट करते हैं कि वो अपनी डिमांड को पीक की बजाय ऑफ पीक आवर्स में शिफ्ट कर दे, ताकि हमारे पावर सिस्टम का लोड फैक्टर इंक्रीज हो जाए और सेम हमारी जो पीक कैपेसिटीज हैं वो ज्यादा एवरेज लोड कैटर करके ज्यादा एनर्जी को रेवेन्यू के रूप में पैदा कर सके और इससे जो एडवांटेज आए वो यूटिलिटी एजेंसी और कंज्यूमर्स आपस में शेयर कर सकते हैं। लेकिन demand side management का एक ज्यादा बेहतरीन पक्ष energy efficiency प्रोग्राम्स है, जिसमें हम प्रोसेस की डिजाइन्स बदल सकते हैं, नए तरह के एनर्जी एफिशिएंट प्रोसेसेस को इस्तेमाल कर सकते हैं, पुराने सिस्टम्स में कुछ रिट्रोफिट्स करके, बदलाव करके, कुछ ऑगमेंटेशंस करके एनर्जी एफिशिएंसीज को बढ़ा सकते हैं। और इंडियन पावर सिस्टम में ये ऑब्जर्व किया गया कि हमारी एनर्जी इंटेंसिटीज वर्ल्ड कंपैरिजन में same number of output production या जीडीपी के काफी ज्यादा है, तो भारत में energy efficiency प्रोग्राम्स के लिए काफी अच्छा स्कोप है। इंडियन इकोनॉमी के सभी सेक्टर्स में energy efficiency को प्रमोट करने के लिए भारत सरकार ने Energy Conservation Act EC Act को 2001 में लागू किया। Energy Conservation Act 2001 के इंप्लीमेंटेशन को सुविधा से पूरे देश में लागू करने के लिए 1 मार्च 2002 को एक संवैधानिक संस्था के रूप में Bureau of Energy Efficiency BEE की भी स्थापना की गई। Bureau of Energy Efficiency B double E पूरे देश में Energy Conservation एक्टिविटीज के पॉलिसी प्रोग्राम को न केवल बनाता है बल्कि उनको लागू करते समय कोऑर्डिनेटर का भी काम करता है। क्योंकि हमारे देश में पावर फेडरल, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का साझा विषय है, तो यही Energy Conservation Act है वो राज्यों को निर्देश देता है कि वो अपनी कोई एक ऐसी एजेंसी बनाए जो इसी एक्ट को राज्य में energy efficiency प्रमोट करने के लिए आगे बढ़ाए। 2001 में लागू किए गए Energy Conservation Act में सन 2010 में कुछ अमेंडमेंट्स, संशोधन किए गए, जिसमें प्रमुख था कि सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ डेजिग्नेटेड इंडस्ट्रीज को एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट्स इशू करेगी अगर उनकी Energy Consumption प्रेस्क्राइब्ड नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स के लेवल से कम आती है और उनके Energy efficiency प्रोग्राम्स इफेक्टिव हैं, और वो दूसरे Designated Consumers जो प्रेस्क्राइब्ड नॉर्म्स और स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग और इन प्रोसीजर्स के तहत Energy efficiency को अचीव नहीं कर पाते हैं, उन्हें ऐसे एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट्स जो ट्रेडेबल हैं उन्हें खरीद कर पेश करना पड़ेगा, अदरवाइज उन पर इनएफिशिएंसीज के कारण पेनल्टीज लगाने के भी प्रोविजंस एक्ट में किए गए। एक अन्य महत्वपूर्ण संशोधन में वो कमर्शियल बिल्डिंग्स जिनका कनेक्टेड लोड 100 किलोवाट या कॉन्ट्रैक्ट डिमांड 120 केवीए से अधिक, जो अब बदलकर 500 किलोवाट या 600 केवीए कर दी गई है, उन्हें एक नए Energy Conservation Building कोड के अंदर लाया गया है और उन्हें प्रेस्क्राइब्ड नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग एनर्जी ऑडिट्स कराकर एनर्जी एफिशिएंसीज को मेंटेन करना है। Bureau of Energy Efficiency के मार्फत मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने बहुत सारे Energy efficiency इनिशिएटिव्स हैं वो शुरू किए हैं, जो हाउस होल्ड लाइटिंग के लिए भी हैं, कमर्शियल बिल्डिंग्स के स्टैंडर्ड्स हैं और जो मेजर पावर कंज्यूमिंग और यूज नंबर में यूज होने वाले इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज हैं उनमें स्टैंडर्ड्स और एनर्जी स्टार रेटिंग लेवलिंग है। और एग्रीकल्चर, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस, स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज और लार्ज इंडस्ट्रीज के लिए demand side management के स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम्स हैं। और इन सब के कारण हमने पिछले इलेवेंथ प्लान पीरियड में 10,000 मेगावाट से भी ज्यादा पावर के बराबर की कैपेसिटी जनरेशन के बगैर भी हमारी एनर्जी नीड्स को Energy Efficiency प्रोग्राम में जो इंप्रूवमेंट आया उसकी मदद से पूरा कर लिया है। Bureau of Energy Efficiency ने सन 2006 में इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट और अप्लायंसेज के Energy Consumption स्टैंडर्ड्स को बनाया और एक एनर्जी स्टार रेटिंग के लेवलिंग का प्रोग्राम शुरू किया, जिससे कंज्यूमर को एनर्जी सेविंग के बारे में इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो जाए। देखा गया कि हम बहुत अधिक मात्रा में एनर्जी को बचत कर सकते हैं अगर हम एनर्जी इनएफिशिएंट जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज हैं उनको Energy efficient अप्लायंसेज से बदल दें। जो स्टैंडर्ड और लेवलिंग एस एंड एल जो है वो Energy efficiency प्रोग्राम का सबसे महत्वपूर्ण अंग हो गया है। इस स्टैंडर्ड और लेवलिंग स्कीम से Bureau of Energy Efficiency ने डक्टेबल और non ductable air conditioner, household refrigerators, refrigerators और freezers, washing machine, distribution transformer, induction motors, storage, electric geysers, ceiling fans, agriculture pump sets, domestic lights, diesel generator set और डीजल ऑपरेटेड पंप्स, इनको कवर कर रखा है। Bureau of Energy Efficiency के।
स्टैंडर्ड और लेवलिंग S and L programme के तहत इक्विपमेंट के एनर्जी कंजम्पशन डाटा को एक लेवल की मदद से कंज्यूमर्स को बताया जाता है और कंज्यूमर को ये जानकारी मिल जाती है कि डेजिग्नेटेड आउटपुट ऑपरेशन के लिए उसका इक्विपमेंट कितनी एनर्जी कंजम्पशन पूरे साल भर में करेगा। एक रेफ्रिजरेटर के बतौर पे ये बताया गया है और इन नॉर्म्स को हमने समय के साथ लगातार ज्यादा इंप्रूव और अपग्रेड किया है और इन कंजम्पशंस के हिसाब से बेहतर ज्यादा अच्छा Perform करने वाले, जिसमें ज्यादा सेविंग की अपॉर्चुनिटीज है, उसे ज्यादा स्टार प्रदान किए गए। और ये जैसे यहाँ फाइव स्टार अप्लायंसेज बताया गया है, मैक्सिमम हम सिक्स स्टार तक एलोकेट करते हैं और जितने ज्यादा अप्लायंसेज के लेवल में स्टार रेटिंग्स होगी वो उतनी ही ज्यादा सेविंग करेगा। 2015 से 2017 के बीच में हमने रेफ्रिजरेटर की स्टार लेवल रेटिंग्स में अपग्रेडेशन किया और जो 15-16 में फाइव स्टार रेटिंग का हमारा रेफ्रिजरेटर था वही नॉर्म्स बाद में थ्री स्टार रेटिंग्स हो गई हैं सत्रह अठारह में। तो हम कह सकते हैं कि जो सत्रह अठारह में बनाया गया थ्री स्टार रेटिंग का रेफ्रिजरेटर है उसकी एनर्जी एफिशिएंसियां पुराने फाइव स्टार रेफ्रिजरेटर के बराबर है। Bureau of Energy Efficiency के इस स्टैंडर्ड और लेवलिंग प्रोग्राम ने मार्केट में ऐसा Energy Conservation के बारे में पॉजिटिव मोमेंटम बनाया और इंडस्ट्री और कंज्यूमर्स में ऐसी अवेयरनेस बनाई कि हमारे अप्लायंसेज की एनर्जी कंजम्पशन है वो अच्छी मात्रा में कम हो गई हैं और उनकी सर्विसेज क्वालिटी में कोई फर्क नहीं आया है। इस सारी प्रक्रिया से जब हम टाइम के साथ एफिशिएंसी नॉर्म्स को इम्प्रूव कर रहे हैं और वो घटिया इनएफिशिएंट अप्लायंसेज और प्रोडक्ट्स जो हमारी स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं कर पा रहे हैं वो मार्केट से हटाए जा रहे हैं और आज की तारीख में हम दो स्टार रेटिंग से कम रेटिंग के स्टोरेज गीजर हीटर्स को मार्केट में अलाउ नहीं कर रहे हैं। Energy Conservation Act में भारत सरकार ने कुछ एनर्जी इंटेंसिव जो बहुत ज्यादा एनर्जी का इस्तेमाल कर रही है उन इंडस्ट्रीज को और दूसरे एस्टेब्लिशमेंट्स को Designated Consumers कहा है, जो मूलतः ज्यादा मात्रा में एनर्जी कंज्यूम करने वाली बड़ी इंडस्ट्रियां हैं। भारतीय रेल है, पोर्ट ट्रस्ट है, ट्रांसपोर्ट सेक्टर है, पावर स्टेशंस हैं, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, कॉमर्शियल बिल्डिंग्स और दूसरे कॉमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं जिनका कनेक्टेड लोड ज्यादा है। इन सभी Designated Consumers को हर साल एनर्जी ऑडिट करानी है एक मान्यता प्राप्त एनर्जी ऑडिटर से, एक्रीडिएटेड एनर्जी ऑडिटर से, जिसे Bureau of Energy Efficiency द्वारा मान्यता प्राप्त हो। सभी Designated Consumers को एनर्जी मैनेजर अपॉइंट करने होंगे जिनकी प्रेस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशंस होंगी और सभी Designated Consumers हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट का Bureau of Energy Efficiency के कोऑर्डिनेशन से बनाए गए Energy Efficiency नॉर्म्स और स्टैंडर्ड्स की अनुसार ही एनर्जी कंजम्पशंस की एफिशिएंसी मेंटेन करनी होगी। समझते हैं कि एनर्जी मैनेजर के सर्टिफिकेशन और एनर्जी ऑडिट फर्म्स का एक्रीडिएशन कैसे किया जा रहा है। एक ऐसा प्रोफेशनली क्वालिफाइड एनर्जी मैनेजर का कैडर तैयार किया जा रहा है जो ऑडिटिंग का काम करेगा, जिनके पास एक्सपर्टाइज है एनर्जी पॉलिसी को समझने की, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को जानने की और energy efficiency से रिलेटेड प्रोजेक्ट के टेक्निकल और फाइनेंशियल पहलुओं की समझ है। और इन सबको Bureau of Energy Efficiency एक सर्टिफिकेशन और एक्रीडिटेशन प्रोग्राम से बनाएगी। Bureau of Energy Efficiency ने कुछ ट्रेनिंग मॉड्यूल्स को डिजाइन किया गया है और नेशनल लेवल एक एग्जामिनेशन कंडक्ट करती है जिसके आधार पे एनर्जी मैनेजर और एनर्जी ऑडिटर्स को सर्टिफिकेशन किया जाता है। Energy Conservation Act में Energy Conservation और बिल्डिंग कोड ECBC को शामिल किया गया है, जो उन नई बनने वाली कमर्शियल बिल्डिंग्स में जिनमें कनेक्टेड लोड 500 किलोवाट या कनेक्टेड डिमांड 600 केवीए से ज्यादा है, उनके लिए मिनिमम एनर्जी स्टैंडर्ड्स को सेट करता है। Bureau of Energy Efficiency ने ऐसे स्टैंडर्ड और कंस्ट्रक्शन प्रैक्टिस को बनाया है जो ज्यादा बेहतरीन कंस्ट्रक्शन और इंसुलेटिंग मटेरियल का इस्तेमाल करके नई कमर्शियल बिल्डिंग्स में energy efficiencies को मेंटेन करती हैं। Bureau of Energy Efficiency इन नई कमर्शियल बिल्डिंग्स में एनर्जी यूजेज बिल्डिंग के फ्लोर एरिया के हिसाब से कितना हो रहा है उसे किलोवाट आवर यूनिट्स में पर square metre of floor area per year unit में मेजर करती है और जिन बिल्डिंग्स में पर square metre energy consumption per year कम होती है उन्हें energy efficiency के सर्टिफिकेशंस दिए जाते हैं। और ये जो एनर्जी कंजम्पशन है वो हर साल एक सर्टिफाइड एनर्जी ऑडिट द्वारा एनर्जी ऑडिट करके पता की जाती है। और पिछले दिनों हम इस energy conservation building code ECBC को नेशनल बिल्डिंग कोड के साथ संयुक्त रूप में इस्तेमाल होने योग्य बनाने के लिए भी काम कर रहे हैं। BEE Bureau of Energy Efficiency ने कुछ सेलेक्टेड सेक्टर्स में demand side management schemes भी चालू की हैं, जिसमें एग्रीकल्चर के लिए एनर्जी एफिशिएंट पंप सेट्स के अडॉप्शंस को प्रमोट और फाइनेंशियली सपोर्ट किया है। और सभी नए जो एनर्जी कनेक्शंस हो रहे हैं पंपिंग स्टेशंस के लिए, उसके लिए B K star labelled pump sets का इस्तेमाल करना मैंडेटरी कर दिया गया है। और जो पुराने इनएफिशिएंट ज्यादा एनर्जी कंज्यूम करने वाले पंपिंग सेट्स थे उन्हें रिप्लेस करके एनर्जी को सेव किया गया है और पीक डिमांड्स को जो हमारे पावर सेक्टर पे प्रॉब्लमेटिक बन रही थी उन्हें घटाया गया है। Bureau of Energy Efficiency ने म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में भी demand side management schemes को लागू किया है और ये पाया है कि वहां बहुत इमेंस एनर्जी सेविंग पोटेंशियल है स्ट्रीट लाइट और डोमेस्टिक वाटर सप्लाई सिस्टम्स में। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के demand side management के लिए 134 अर्बन लोकल बॉडीज में ऐसी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स बनाई गई जिसमें एक बहुत rigorous investment grade energy audits के बाद बैंकेबल प्रोजेक्ट्स बनाए गए और बैंक के फाइनेंस के बाद जब energy efficiency प्रोग्राम लागू किया गया तो पाया गया कि सेविंग से हमारे इन्वेस्टमेंट्स का पे बैक पीरियड तीन साल से भी कम है और हमारे energy efficiency के जो रिजल्ट्स हैं वो इन अर्बन लोकल बॉडीज को कंटिन्यू मिल रहे हैं। एक म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के demand side management का वेब पोर्टल बनाया गया है जिसमें अलग-अलग जगहों के एनर्जी ऑडिट्स के बाद बनी गई डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स और दूसरे नॉलेज मटेरियल को रखा गया है। Bureau of Energy Efficiency किसी भी अर्बन लोकल बॉडीज को टेक्निकल एक्सपर्टाइज के लिए टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है और इस स्कीम को पूरे देश भर में लागू किया जा रहा है। Bureau of Energy Efficiency ने डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज की कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए भी demand side management schemes के प्रोग्राम चलाए हैं और इन प्रोग्राम्स का ऑब्जेक्टिव है कि जो हमारे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, DISCOMS हैं, वो अपने यहाँ लोड मैनेजमेंट प्रोग्राम को कैरी आउट करें और power factor improvement, augmentation of lines, ज्यादा बेहतर तरीके से मीटरिंग करके Energy Conservation प्रोग्राम्स को लागू करें अपने अपने एरियाज में और इससे हमारी पीक इलेक्ट्रिसिटी डिमांड में काफी कमी पाई गई और ये कार्यक्रम अभी भी चालू है। BEE का एक बहुत महत्वाकांक्षी Energy Efficiency programme small और मीडियम एंटरप्राइजेज SMEs sector के लिए भी है, जो वहां एनर्जी एफिशिएंट टेक्नोलॉजीज को, ऑपरेशनल प्रैक्टिसेस को इनकरेज कर रहा है। Bureau of Energy Efficiency ने 25 SMEs cluster को सेलेक्ट किया है और उनमें वॉक थ्रू ऑडिट्स के बाद डिटेल एनर्जी ऑडिट कराकर एनर्जी यूजेज और टेक्नोलॉजी में जो गैप है उनका आकलन किया है। जो डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स और मैनुअल्स हैं उनमें Energy Efficiency टेक्नोलॉजीज को डेमोन्स्ट्रेट किया गया है और इस तरह के वातावरण बनाए गए हैं कि SMEs में बड़े स्केल पे Energy Efficiency प्रोग्राम्स लागू हो जाएं। इस हेतु BEE selected SMEs clusters में टेक्निकल और मैनेजरियल ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करती है। इस हेतु वो बहुत सारी वर्कशॉप और सेमिनार का आयोजन कर रही है। BEE का सबसे महत्वपूर्ण कार्य PAT, Perform, अचीव और ट्रेड एक्टिविटी है। सन 2010 में Energy Conservation Act में संशोधन किया गया और जो हमारी आठ सेलेक्टेड एनर्जी इंटेंसिव सेक्टर्स हैं, aluminium, cement, chloroalkali, fertilizer, iron और स्टील, पेपर और पल्प, thermal power plants और टेक्सटाइल्स, इनमें ये मैंडेटरी कर दिया गया कि वो पर यूनिट प्रोडक्शन जो एनर्जी की कंजम्पशन है, specific energy consumption, उन्हें घटाएं। इसे ज्यादा स्ट्रिक्ट और डायरेक्टिव बनाने के लिए जो बेटर परफॉर्मिंग इंडस्ट्रीज हैं, जिन्होंने प्रेस्क्राइब्ड स्टैंडर्ड और नॉर्म से ज्यादा बेहतर specific energy consumption में रिडक्शन किया है, उन्हें एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट्स दिए गए, जो वो उन इंडस्ट्रीज को बेच सकते हैं जिनकी परफॉर्मेंस इसी आकलन में कमजोर आई है। और जो इंडस्ट्री उन्हें खरीदने के बाद अपनी चीजें कंपनसेट नहीं कर पाएगी, उन कंपनियों के ऊपर स्ट्रिक्ट पेनल्टीज भी इंपोज करने की बात की गई है। Perform, Achieve, Trade, PAT scheme का एक साइकिल पूरा हो चुका है। वो सब Designated Consumers ने जिन्होंने अच्छे Energy Efficiency रिजल्ट्स दिए हैं, उन्हें एक्सेस एनर्जी सेविंग्स के लिए एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट्स इशू हुए हैं और वो Designated Consumers जिन्होंने एनर्जी सेविंग टारगेट्स नहीं अचीव किए हैं, उन्हें इन्फोर्स किया गया है कि वो बेटर परफॉर्मिंग इंडस्ट्रीज से एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट्स को परचेज करके एक्ट की कंप्लायंस करें और अगर वो कंप्लायंस नहीं करेंगे तो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2001 में 2010 में ऐसे संशोधन कर दिए गए हैं कि उन पे पेनल्टीज लगेगी और ये पेनल्टी।
मिनिमम रुपए दस लाख हो सकती है या फिर जो एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट्स का नंबर है उसको मॉनेटरी टर्म्स लगभग ग्यारह हजार रुपए से मल्टीप्लाई करके जो भी अमाउंट आएगी, अगर वो अमाउंट दस लाख से ज्यादा है तो वो पेनल्टी इंपोज की जाएगी। PAT स्कीम के लिए Bureau of Energy Efficiency ने sector specific annual energy return forms बनाए गए हैं और एक monitoring और वेरिफिकेशन प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन किया है। इस हेतु प्रोफेशनली क्वालिफाइड एनर्जी मैनेजर और ऑडिटर्स का एक कैडर तैयार किया गया है जो पॉलिसी एनालिसिस, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और फाइनेंशियल और टेक्निकल एस्पेक्ट्स में कैपेबल है और उनकी कैपेबिलिटीज को बी ने एक सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स के थ्रू असेस भी किया हुआ है। बी इस हेतु जो डिजाइन ट्रेनिंग मॉड्यूल्स है उसके साथ regular national level examinations conduct करती हैं और इस तरह से एनर्जी मैनेजर और एनर्जी ऑडिटर को सर्टिफिकेशंस प्रदान करती हैं। इन सर्टिफाइड एनर्जी मैनेजर और ऑडिटर्स की मदद से PAT स्कीम को पूरे देश में लागू किया जा रहा है। डोमेस्टिक सेक्टर में ऊर्जा बाजार में energy efficiency के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए BEE की एक scheme M T E Market Transformation for Energy Efficiency है, जिसमें एक Bachat Lamp Yojana शुरू की गई, जिसने शुरू में जो ताप दीप्त इनकंडेंस बल्ब था उसे सीएफएल से रिप्लेस किया और इन दिनों बी ने इन सीएफएल लैंप्स को भी एलईडी लाइट से रिप्लेस कर दिया है और हमारे डोमेस्टिक और कमर्शियल लाइटिंग सेक्टर में और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस में जो लाइटिंग मेजर लोड है उसमें भारी मात्रा में एनर्जी सेविंग पाई है। Recently Bureau of Energy Efficiency ने Super Efficient Equipment Programme SEEP भी चालू किया है और सबसे पहले उसने सीलिंग फैन पे काम करना शुरू किया है और कुछ फैन मैन्युफैक्चरर को जो सुपर एफिशिएंट एनर्जी फैंस बना सकते हैं उन्हें टाइम बाउंड इंसेंटिव्स देकर एक super energy efficient ceiling fan को निर्माण करवाया गया है और उन्हें डिस्काउंटेड प्राइजेस पे कस्टमर को दिया जा रहा है। जो मेन टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है सुपर एफिशिएंट फैन के वो फाइनलाइज कर दिए गए हैं और इसके लिए असेसमेंट और टेस्टिंग की कैपेसिटी भी डेवलप कर दी गई है। कुछ निर्माताओं ने सुपर एफिशिएंट फैन बनाना शुरू भी कर दिया है, एसएल उसमें से एक ग्रुप है और कुछ और लोगों द्वारा इनके निर्माण के कार्य चालू हैं और उसके बाद एक एजेंसी के थ्रू इस स्कीम को मॉनिटर और वेरिफिकेशन करके पूरे देश में लागू करने की बात होगी। इसके अलावा Bureau of Energy Efficiency school के एकेडमिक कैलेंडर में energy efficiency के सब्जेक्ट मैटर को प्रिपेयर करने के लिए एनसीईआरटी के साथ काम कर रहा है। वो छोटे बच्चों में energy efficiency की अवेयरनेस हो इसके लिए ड्राइंग और पेंटिंग कंपटीशंस को ऑर्गेनाइज कर रहा है जो स्कूल लेवल, स्टेट लेवल और नेशनल लेवल पर आयोजित हो रहे हैं। Bureau of Energy Efficiency हर साल चौदह दिसंबर को एनर्जी कंजर्वेशन डे का सेलिब्रेशन करता है और वो सारी इंडस्ट्रीज जिन्होंने Energy Conservation और एनर्जी सेविंग में अचीवमेंट पाए हैं उन्हें पुरस्कृत करता है और पूरे देश में ऐसा वातावरण बना रहा है कि एनर्जी जीवन है और इसे संरक्षण करना अनिवार्य है।